हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। Welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, उत्तराखंड सामान्य ज्ञान वन लाइनर पार्ट 93 है आज, और इसमें भी उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण वन लाइनर आपको देखने को मिलेंगे। काफ़ी महत्वपूर्ण ये सीरीज है, मैं बार बार आपसे बोलता हूँ। उत्तराखंड के देखिए सांस्कृतिक इतिहास हो, राजनीतिक इतिहास, साथ ही उत्तराखंड का भूगोल, उत्तराखंड स्टैटिक जीके, ठीक है, झील, दर्रे, नदी तंत्र, इन सभी जगहों से कलेक्ट करके मैं क्वेश्चन लाता हूँ इस सीरीज के अंतर्गत। तो Uttarakhand Gk one liner जिसमें 93 पार्ट तक हम पहुँच चुके हैं, ये उत्तराखंड के सभी एग्जाम्स के लिए सबसे महत्वपूर्ण सीरीज है, ये मैं हमेशा बोलता हूँ। और आपको फील भी होगा जब आप एग्ज़ाम अटैम्प्ट करेंगे। जो नए लोग हैं, पुराने लोग तो जानते हैं, उनको बताने की आवश्यकता नहीं है। तो देखेंगे आज भाग 93 महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। Ukpsc एआरओ हो या समूह की परीक्षाएं हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन होंगे। तो चलिए देखते हैं सभी क्वेश्चनों को और अच्छे से एनालिसिस भी करते हैं एक एक क्वेश्चन का। तो पहला है देखिए, प्रसिद्ध मजखाली बुग्याल किस जनपद में स्थित है? तो मजखाली एक बुग्याल है जिसकी लोकेशन है रानीखेत में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और यहीं पर गोल्फ ग्राउंड भी स्थित है। गोल्फ ग्राउंड, गोल्फ का खेल खेला जाता है यहाँ पे कुमाऊं रेजिमेंट के ऑफिसर्स के द्वारा और अन्य पर्यटकों के द्वारा भी। अगला देखिए, पर्वतारोहण पर आधारित पुस्तक तीसरा ध्रुव के लेखक कौन थे? अब यहाँ पे लेखक कौन थे मैंने इसलिए बोला है क्योंकि लास्ट ईयर ये दिवंगत हो गए हैं, राजेंद्र सिंह भंडारी जी, ठीक है। तो राजेंद्र सिंह भंडारी को हम जानते हैं एक हिसाब से जो रोजगार पत्र आता था, रोजगार पत्र के संपादक थे, ठीक है। और इन्होंने ही ये पुस्तक लिखी थी तीसरा ध्रुव, जो कि पर्वतारोहण पर बेस्ड है, ध्यान रखेंगे, ठीक है, राजेंद्र सिंह भंडारी। प्रसिद्ध नेलांग घाटी किस जनपद में स्थित है? देखिए हाल में ही सुर्खियों में थी नेलांग घाटी, जिसमें गवर्नमेंट के द्वारा बोला गया कि टूरिज्म के लिए डेवलप करेंगे इस घाटी को। और नेलांग घाटी की लोकेशन की मैं बात करूं, ये उत्तरकाशी में स्थित है। नेक्स्ट है देखिए, किस वर्ष ब्रिटिशर्स ने भोटिया ग्रेजिंग रूल्स लागू किए थे? तो देखिए जब ब्रिटिश कमिश्नरी आई थी, ध्यान रखेंगे, कुमाऊं में, तो 1815 का वो समय था, ठीक है। तो तब से लेकर एक पूरा शताब्दी बीत गई, 100 वर्ष का समय बीत गया, लेकिन फिर भी वनों के संरक्षण के लिए और जो सेंसिटिव जोन्स थे उत्तराखंड में, ठीक है, इनके संदर्भ में कोई भी कानून नहीं बना था। तो 1927 में पहली बार ब्रिटिशर्स ने भोटिया ग्रेजिंग रूल्स लागू किए। इस रूल के अंतर्गत ये बोला गया, जो भोटिया पशुपालक थे जो अपने जानवरों को चराने ले जाते थे विशिष्ट प्लेसों पर, ठीक है, तो उनमें से कुछ प्लेसों को ब्रिटिशर्स ने क्या कर दिया, बैन कर दिया, मतलब आप इन प्लेस पे नहीं ले जा सकते, ऐसा बोला गया इन भोटिया लोगों से। और इसी अधिनियम को नाम दिया गया भोटिया ग्रेजिंग रूल्स। मतलब एरिया फिक्स कर दिए गए जहाँ पे ये अपने पशुओं को चरा सकते थे, और कुछ एरिया ऐसे फिक्स कर दिए जहाँ पर किसी को जाने की अनुमति नहीं थी, मतलब सेंसिटिव जोन्स थे जो, या रिजर्व फॉरेस्ट थे वो, ठीक है, समझ पा रहे होंगे। तो 1927 आपने याद रखना है। अगला देखिए, किस वर्ष कुमाऊं कमिश्नरी को तीन भागों में बांटा गया था? तो देखिए कुमाऊं कमिश्नरी को तीन भागों में बांटा गया 1892 में, तीन जनपद बनाए गए, एक जनपद था अल्मोड़ा जनपद, दूसरा नैनीताल जनपद और तीसरा ब्रिटिश गढ़वाल जनपद, जिसमें टिहरी रियासत को छोड़कर संपूर्ण गढ़वाल का भूभाग था, ठीक है, क्योंकि टिहरी रियासत एक अलग राज्य था या देश था बोल सकते हैं हम उस समय, ठीक है। तो बाकी ये तीन जनपद थे कुमाऊं कमिश्नरी में। नेक्स्ट देखिए, सलधर नामक गर्म पानी का झरना किस जनपद में स्थित है? तो सलधर ध्यान रखेंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण वर्ड है। सलधर एक गर्म पानी का स्रोत है, ठीक है, और झरना है, इसकी लोकेशन है चमोली जनपद में। कॉमन पीकॉक को राजकीय तितली कब घोषित किया गया था? तो देखिए, उत्तराखंड सरकार ने कॉमन पीकॉक, जो कि एक प्रजाति है तितली की, तो तितली की इस प्रजाति को राजकीय तितली घोषित किया गया सन 2016 में। राज्य के किस स्थान को पूर्व में कबीरपुर भी कहा जाता था? तो कबीरपुर के नाम से फेमस था कार्तिकेयपुर। राज्य के किस पंच केदार को जटा मौलेश्वर भी कहा जाता है? तो देखिए, जटा मौलेश्वर के नाम से फेमस जो पंच केदार है राज्य में, यह है कल्पेश्वर नाथ, जो कि चमोली में स्थित है। नेक्स्ट है देखिए, किस चंद शासक ने लखनकोट किले का निर्माण करवाया था? देखिए, मैंने लास्ट टाइम कम्युनिटी टैब में काफ़ी क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ, तो उन क्वेश्चनों के आंसर नहीं दे पाता वहाँ पे, तो यहाँ पे लेके आया हूँ, ठीक है। मैंने ये क्वेश्चन कम्युनिटी टैब में भी डाला था अपने, जहाँ पे मैंने ऑप्शंस के माध्यम से आपसे पूछा था और काफ़ी कम वोट मिले थे इस आंसर को, काफ़ी कम लोगों ने ये आंसर किया था। तो आपको पता होना चाहिए, जो काली नदी के तट पर या काली नदी के किनारे लखनकोट दुर्ग या किला था, इसका निर्माण करवाया था अभयपाल ने। ब्रह्मा जी का प्रसिद्ध पावनेश्वर मंदिर किस जनपद में स्थित है? ये भी मैंने कम्युनिटी टैब में आपसे पूछा था। तो ब्रह्मा जी के लिए डेडिकेटेड ये मंदिर पावनेश्वर मंदिर लोकेटेड है अल्मोड़ा जनपद में। किस चंद शासक का संबंध श्याल बुंगा किले से है? ठीक है, तो श्याल बुंगा का मतलब होता है, ये स्थानीय लैंग्वेज है कुमाऊं की, श्याल का मतलब होता है गीदड़। तो गीदड़ का किला किसके किले को कहा जाता था? ये राजा लक्ष्मीचंद के किले को कहा जाता था। पूरी स्टोरी अगर आपने जाननी है तो आप Unacademy लर्निंग ऐप पर मेरा चंद वंश का इतिहास चल रहा है, वहाँ पे आप वॉच करें, जहाँ पे चंद शासकों के बारे में मैं वर्णन कर रहा हूँ, एक एक शासक के बारे में बताया जा रहा है क्यों इस चंद शासक के किले को श्यालबुंगा बोला जाता था, क्यों इस चंद शासक को लखुली विराली बोला जाता था, कायर राजा बोला जाता था। सभी आप तथ्यों को जान पाएंगे चंद वंश के इतिहास में, जो कि एक कोर्स चल रहा है मेरा Unacademy लर्निंग ऐप पर, तो वहाँ पे देख लीजिए, ठीक है। तो श्यालबुंगा किले से रिलेशन है राजा लक्ष्मीचंद का। इसका शासनकाल था पंद्रह सौ सत्तानवे से सोलह सौ इक्कीस, छियालीसवां चंद शासक था ये। राज्य में जंगली उपनाम से प्रसिद्ध व्यक्ति कौन है? ठीक है, तो देखिए जंगली इन्होंने अपना उपनाम जोड़ लिया आगे से। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ जगत सिंह चौधरी। देखिए जगत सिंह चौधरी को हम जानते हैं, इन्होंने मिश्रित कृषि वन मॉडल पेश किया।
जिसके लिए इन्हें उत्तराखंड सरकार ने भी हाल में ही उत्तराखंड का जो वन विभाग है, वन विभाग के ब्रांड एम्बेसडर भी हैं, ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन बन सकता है आगामी एग्जामों में कि उत्तराखंड वन विभाग के ब्रांड एम्बेसडर कौन है, तो ये जगत सिंह चौधरी है, ठीक है। मिश्रित वन खेती मॉडल इन्होंने बनाया है, मतलब जंगलों में ही खेती को भी कर सकते हैं हम, कैसे उसको डेवलप कर सकते हैं, एक इनका ये मॉडल है। और अपने नाम के आगे ये जंगली लगाते हैं, ठीक है, तो जंगली उपनाम जगत सिंह चौधरी का है, ध्यान रखिए। और इनको 2006 में आर्यभट्ट सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण पॉइंट है। नेक्स्ट देखिए, रस्किन बॉन्ड द्वारा रचित पहला उपन्यास कौन सा था? तो देखिए उत्तराखंड राज्य के एक महत्वपूर्ण साहित्यकार हैं रस्किन बॉन्ड, जिनका पहला उपन्यास था the room on the roof, ठीक है। मात्र सत्रह वर्ष की आयु में उन्होंने ये उपन्यास लिखा था। पौड़ी गढ़वाल स्थित सती मठ किस नदी के तट पर स्थित है? तो पौड़ी में स्थित है सती मठ, जिसकी लोकेशन है आ, मालिनी नदी के तट पर, ठीक है। मालिनी नदी के तट पर एक और आश्रम है जिसको हम जानते हैं कर्ण आश्रम के नाम से, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, दोनों पॉइंट बहुत ही महत्वपूर्ण। ये क्वेश्चन तो कई बार पूछा गया कि कण्व आश्रम किस नदी के तट पर स्थित है। उत्तराखंड के किस जनपद में बखरा टॉप स्थित है? तो बखरा टॉप की लोकेशन है उत्तरकाशी जनपद में। किस कमिश्नर के सुझाव पर जसुली दताल ने राज्य के दुर्गम क्षेत्रों में धर्मशालाएं बनाई थी? ठीक है, तो जसुली दताल इनको हम जानते हैं, एक भोटिया महिला थी और काफ़ी दानदाता ये महिला थी। इन्होंने क्या किया, जो कैलाश मानसरोवर यात्रा होती थी उस पड़ाव में पड़ने वाले रास्ते में काफ़ी धर्मशालाओं का निर्माण किया और इनको ये प्रेरणा दी और या इनको ये लीड किया, नेतृत्व किया, एक हिसाब से बोल सकते हैं गाइडेंस किया कुमाऊं के तत्कालीन कमिश्नर हेनरी रैमजे ने, ठीक है। रैमजे ने बोला देखिए आप धर्म या दान करना ही चाहते हैं तो कैलाश मानसरोवर जो कि हिंदुस्तान की एक बहुत ही बड़ी यात्रा है, बहुत ही अच्छी यात्रा है, तो इसको बढ़ावा देने के लिए यहाँ पे यात्रियों के सहयोग के लिए, ठीक है, उनके विश्राम के लिए आप धर्मशाला बनाएं। तो काफ़ी प्रभावित हुई है और इस इन्होंने काफ़ी धर्मशालाएँ भी बनाई थी। फिर तो कमिश्नर हेनरी रैमजे जिसको हम जानते हैं किंग ऑफ कुमाऊं नाम से, ठीक है, कुमाऊं का बेताज बादशाह। लाल हवेली और पुष्पाहार किसकी रचना है? तो लाल हवेली पुष्पाहार ये रचनाएं हैं गौरापंत सिवानी की। उत्तराखंड राज्य के विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो देखिए ऋषभ पंत की मैं बात करूं, उत्तराखंड के ऐसे पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने टेस्ट मैच खेला है, ठीक है। अगर मैं बात करूं एम एस धोनी की, महेंद्र सिंह धोनी की हम बात करते हैं, तो महेंद्र सिंह धोनी भले मूल रूप से उत्तराखंड से हैं, लेकिन उनका जन्म कहाँ पे हुआ था? रांची में हुआ था, झारखंड में, ठीक है। जन्म स्थान उनका रांची में है। अगर बात की जाए उत्तराखंड से प्योर कोई पहला टेस्ट क्रिकेट खेलने वाला व्यक्ति है तो वो है ऋषभ पंत, ठीक है। तो ऋषभ पंत ने देखिए इनका जन्म हुआ था चार अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे, रुड़की में इनका जन्म हुआ, लेकिन इनका पैतृक गांव जो है वो गंगोली हाट में है, ठीक है। ध्यान रखेंगे गंगोली हाट पिथौरागढ़ से बिलोंग करते हैं ऋषभ पंत। और इनका जो टेस्ट डेब्यू हुआ था वो 18 अगस्त 2018 को हुआ था इंग्लैंड के खिलाफ, <coughs> ठीक है। तो इंग्लैंड के खिलाफ इन्होंने आगाज किया अपने टेस्ट करियर का।
विकेट कीपर और साथ में बाएं हाथ के बल्लेबाज हैं। आईपीएल में काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है इनका, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, उत्तराखंड की वर्तमान राज्यपाल बेबी रानी मौर्य जी का गृह जनपद कौन सा है? तो देखिए हमारे राज्य की वर्तमान राज्यपाल हैं बेबी रानी मौर्य, जो कि सातवीं राज्यपाल हैं उत्तराखंड राज्य की। इनका जन्म हुआ था आगरा में, आगरा ही इनका गृह जनपद है। इससे पूर्व ये आ, महिला आयोग की सदस्य रही हैं उत्तर प्रदेश में और आगरा की महापौर भी रही हैं ये, ठीक है, आ, जो मेयर होता है। इनका जन्म हुआ था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छप्पन, ध्यान रखेंगे। इनसे जुड़ी सभी महत्वपूर्ण पॉइंट बता दिए मैंने। ये तो बड़ा ही सिंपल है क्योंकि फिफ्टीन अगस्त ऐसी डेट है जिसको कोई भी हिंदुस्तानी नहीं भुला सकता, ठीक है। तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छप्पन को इनका जन्म हुआ था, ध्यान रखेंगे। और सातवीं राज्यपाल है हमारे राज्य की। राज्य के किस कवि की तुलना जॉन कीट्स से की जाती है? ठीक है, तो चंद्र कुंवर बर्तवाल काफ़ी महत्वपूर्ण और प्रकृति के काफ़ी करीब थे ये कवि, इसलिए इनको सबसे पहले तो ये निराला, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी के समकक्ष रखा जाता है, ठीक है, इनको रचनाओं के हिसाब से। और दूसरा जो इनकी रचनाओं में एक हिसाब से प्यार झलकता था नेचर के प्रति, उसको देखते हुए और साथ ही कम उम्र में इन्होंने ऐसी अभूतपूर्व रचनाएं दी, इसके लिए इनकी तुलना होती है इंग्लिश पोइट्री के एक महान कवि जॉन कीट्स से, ठीक है। जॉन कीट्स की भी, ये भी इंग्लिश पोइट्री के एक महान कवि माने जाते हैं, पोइट माने जाते हैं। तो जॉन कीट्स से इनका कंपैरिजन किया जाता है चंद्र कुंवर बर्तवाल जी का। काफ़ी अच्छे राइटर थे, काफ़ी अच्छे व्यक्तित्व थे, ठीक है। बीस अगस्त उन्नीस सौ उन्नीस को जन्म हुआ था, लेकिन अल्पायु में ही मात्र अट्ठाईस वर्ष की उम्र में ही चौदह सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को इनका निधन हो गया। लेकिन इस अट्ठाईस वर्ष के उम्र में भी, या इन अट्ठाईस वर्षों के सफ़र में भी इन्होंने ऐसी यादगार रचनाएं हमारे राज्य को दी या हमें दी, जो आज भी जीवित करती है इन्हें हमारे दिलों में। नेक्स्ट देखिए, निम्बर वंश का शासक जिसने बौद्ध धर्म का विरोध किया था, ठीक है। तो देखिए निम्बर ने निम्बर वंश की स्थापना की थी, जो कि शैव मतावलंबी था, ठीक है, शैव मत को मानता था निम्बर। और निम्बर वंश का एक शासक आया भूदेव, जो कि ललित सूर्यदेव का पुत्र था भूदेव, ठीक है। तो भूदेव ने बौद्ध धर्म का बड़ा ही विरोध किया, मतलब कट्टर विरोधी था ये बौद्ध धर्म का, और इसने बैजनाथ मंदिरों का निर्माण कराया। ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन बन सकता है कि किस निम्बर शासक ने बैजनाथ मंदिरों का निर्माण करवाया, तो ये था भूदेव। और किसने जागेश्वर में विमान मंदिरों का निर्माण करवाया, तो जागेश्वर में विमान मंदिरों का निर्माण करवाया निम्बर ने, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, किस व्यक्ति के प्रयासों से पिथौरागढ़ जनपद में कामाख्या देवी मंदिर की स्थापना हुई थी? तो पिथौरागढ़ जनपद में लोकेटेड है कामाख्या या कामाख्या देवी मंदिर। इसकी स्थापना का श्रेय जाता है मदन मोहन शर्मा जी को 1972 में।
इसके बाद देखिए केदारनाथ आपदा पे दो पुस्तकें आई, काफ़ी महत्वपूर्ण ये पुस्तकें हैं। पहली है तुम चुप क्यों रहे केदार, ठीक है, तो तुम चुप क्यों रहे केदार ये रचना है हृदय जोशी की, और केदारनाथ आपदा की सच्ची कहानी ये रचना है डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी की। तो बिल्कुल कंफ्यूज ना हो इन दोनों पुस्तकों में, अगर पूछी जाती है आगामी परीक्षाओं में तो तुम चुप क्यों रहे केदार में हृदय जोशी ने बताया है कि केदारनाथ आपदा का जो वास्तविक रीज़न था वो क्या था, प्रकृति ने जो इतना प्रचंड तांडव दिखाया था इसके पीछे का जो मुख्य कारण है इस किताब में जाहिर होता है वो, ठीक है, हृदय जोशी की तुम चुप क्यों रहे केदार। और केदारनाथ आपदा की सच्ची कहानी में पोखरियाल जी ने केदारनाथ आपदा घटित हुई और उसके बाद जो हमारी सेना के द्वारा वहाँ पे मिशन सूर्या होप चलाया गया और साथ ही लोगों की जो व्यथा हुई, इससे रिलेटेड पूरे इस पूरे दर्दनाक मंजर को मैं बोल सकता हूँ, ये दर्दनाक मंजर यहाँ पे दर्शाया है, पिरोया है अपनी पुस्तक में, ठीक है। तो दोनों पुस्तकों में बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो, ध्यान से इनको याद कर लें आप, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, पंवार शासनकाल का सबसे प्राचीनतम ताम्रपत्र किस शासक का प्राप्त है? तो पंवार वंश की स्थापना तो कर दी थी कनकपाल ने, लेकिन इनका जो पहला साक्ष्य ताम्रपत्र मिलता है, सबसे प्राचीन ताम्रपत्र मिलता है, वो है राजा जगतपाल का, ठीक है। 1455 ईस्वी का ये ताम्रपत्र है और ये रघुनाथ मंदिर देवप्रयाग से प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट देखिए, पर्वतीय राज्य परिषद 1967 की स्थापना किसकी अध्यक्षता में हुई थी? तो देखिए हिल स्टेट काउंसिल, ठीक है, पर्वतीय राज्य परिषद, इसकी स्थापना हुई 1967 में। लास्ट किसी एग्जाम में पूछा गया था क्वेश्चन। और जब इसकी स्थापना हुई और प्रस्ताव जो लाया गया, अध्यक्षता की गई थी दयाकृष्ण पांडे जी के द्वारा और रामनगर में हुई थी ये बैठक, ठीक है, ध्यान रखेंगे। लास्ट देखिए, राकस ताल और महेश्वर ताल कहाँ पे स्थित है उत्तराखंड में? तो ये दो तालें हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, ये मिलम ग्लेशियर रेंज में स्थित हैं दोनों ताल हैं, राकस ताल या राकस झील और महेश्वर ताल, मुनस्यारी पिथौरागढ़ में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। काफ़ी कम बुक्स में दिया है तो अच्छे से इसको याद कर लें, मुनस्यारी में इनकी लोकेशन है। तो गाइज ये था आज Uttarakhand GK one liner part 93। काफ़ी महत्वपूर्ण UttarakhandGk के वन लाइनर हमने डिस्कस किए, काफ़ी महत्वपूर्ण ये साबित होगी सीरीज जो एग्जाम देंगे अब आगामी, तो आप देख लेंगे स्वयं ही वहाँ पे। और साथ ही बोलना चाहूँगा, अभी हाल फिलहाल हमने एक पुस्तक लॉन्च की अपनी e book Uttarakhand GK one liner भाग 2। तो इस ई बुक को लें और इसमें 1000 से अधिक ऐसे ही क्वेश्चनों का संकलन है। इससे पूर्व अगस्त 2018 में मैंने आपको UttarakhandGk ई बुक दी थी पहली वाली, जिसमें 1000 ऐसे ही क्वेश्चनों का संकलन है। कुल मिला के अभी तक 2000 क्वेश्चनों का संकलन तो मैं आपको ई बुक के माध्यम से ही दे चुका हूँ। तो आपकी उत्तराखंड की जो पकड़ है वो काफ़ी मजबूत होगी जितना आप रिवीजन या स्टडी करेंगे, ठीक है। बाकी विषयों का कोर्स यहाँ पे चल रहा है, बाकी विषयों से संबंधित जल्दी ही अन्य टॉपिक आपको मिलेंगे, परीक्षा उपयोगी टॉपिक मिलेंगे, ठीक है। तब तक आप अच्छे से अपनी स्टडी करें, अपना ध्यान रखिए गाइज, जल्दी ही मिलूंगा। जय हिंद, वंदे मातरम।